Hey everybody, welcome back to Genuine Airdrops channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट सुई ग्लोबल। सुई ग्लोबल की दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हाइप है, बहुत ज़्यादा अर्ली ब्लॉकचेन इकोसिस्टम क्रिएट हो रहा है। एप्टॉस के साथ साथ दोस्तों सुई ग्लोबल भी यहाँ पर एयर ड्रॉप देने के जिसके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। एप्टॉस ने तो एयर ड्रॉप दे दिए सभी लोगों को काफ़ी अच्छा, लेकिन सुई के एयर ड्रॉप के आने के चांसेस 99.99% हैं, यानी कि ऑलमोस्ट कह सकते हैं हाँ यस इसका एयर ड्रॉप भी आएगा और आना चाहिए 100%। ठीक है, क्यों आना चाहिए दोस्तों उसके बारे में हम लोग समझते हैं। सबसे पहले सुई और एप्टॉस के अंदर क्या क्या सिमिलरिटीज़ हैं और क्या क्या डिफरेंसेस हैं इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, शॉर्ट में आपके साथ समझाऊंगा। प्लस सुई करंटली अभी डेवनेट में है। ठीक है, डेवनेट का मतलब है दोस्तों अभी टेस्टनेट से पहले की जो स्टेज होती है, यानी कि जिसके अंदर आप प्रोडक्ट को रेडी कर दिया जाता है, लेकिन वहाँ पर जो डेवलपर्स होते हैं वो उसको टेस्ट कर रहे होते हैं और पब्लिक के लिए भी ओपन कर दिया जाता है टेस्ट करने के लिए, उसको बोलते हैं डेवनेट। फिर आता है दोस्तों main test testnet phase. Testnet phase के अंदर क्या होता है, पब्लिक को पूरी तरीके से जितने भी इनके प्रोडक्ट होते हैं वो पब्लिकली लाइव कर दिए जाते हैं। आप टेस्टनेट पर जाइए एंड सब तरीके से उसको यूज़ करिए, उसके बग टेस्ट करिए, उसके अंदर क्या क्या कमियां हैं वो उसके बेसिस पर इवेंट आते हैं, और उसके बाद आएगा मेन नेट। तो दोस्तों ऐसा क्यों किया जाता है, जिससे कि एक तो प्रोडक्ट को सुधारा जा सके, दूसरी चीज़ उसके अंदर कोई कमी हो तो वो बग निकल कर आए, एंड साथ ही साथ में अर्ली यूज़र बना जा सके। अगर आप उसको अर्ली स्टेज में टेस्ट नेट में डेव नेट में यूज़ कर लेते हो तो अर्ली यूज़र बन के उनके एयर ड्रॉप को हासिल किया जा सके, उनके जो इंसेंटिवाइज रिवॉर्ड्स होते हैं उनको फ्यूचर में मिलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं Crypto करेंसी के अंदर बेसिकली। एंड इसी की मदद से काफ़ी सारे लोग लाखों रुपया साल का यहाँ पर बना रहे हैं, 15 20 50 60 लाख रुपये आराम से, अगर आप थोड़ा दिमाग से काम करोगे, अगर आप अपने अपने फ्रेंड्स को एंड फैमिली मेम्बर्स को अवेयर करोगे इन चीज़ों के रिगार्डिंग, तो यस सब मिलके काफ़ी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दोस्तों ये रिवॉर्ड ओनली जेन्युइन यूज़र्स को दिए जाते हैं, हर किसी को नहीं मिलता। तो यहाँ पर हम लोगों को टास्क परफॉर्म करने पड़ते हैं। अर्ली यूज़र बनना ईजी काम नहीं है, आपको थोड़ा सा आपको आपको यहाँ पर इंटरेस्ट दिखाना पड़ेगा, आपको यहाँ पर डेडिकेशन दिखाना पड़ेगा एंड चीज़ों को समझना पड़ेगा, उसके बाद ही उसका रिटर्न आपको मिलता है। ठीक है, तो कोई भी रातों रातों का यहाँ पर पैसा नहीं बनता, रात ही रात में आपको मेहनत करनी पड़ेगी उसके लिए भी। लेकिन वो मेहनत के लिए आपको कुछ इन्वेस्ट नहीं करना है, आपको समझना है, आपको नॉलेज लेनी है, आपको टास्क परफॉर्म करने हैं, ये सारे काम करने हैं। ठीक है, एंड जो भी अपडेट्स आ रही हैं मार्केट में उनसे अवेयर रहना है। तो दोस्तों सुई और एप्टॉस के अंदर क्या सिमिलरिटीज़ हैं इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। प्लस साथ ही साथ मैं बात करूंगा करंटली सुई जो डेवनेट में चल रहा है, तो करंटली डेवनेट ज्वाइन करना कितना इंपॉर्टेंट है एंड करना चाहिए तो हम लोगों को क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए जिस पर हमारा मेन फोकस होना चाहिए। और जो टेस्टनेट आएगा दोस्तों, टेस्टनेट हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा सुई का। तो टेस्टनेट से रिलेटेड, डेवनेट से रिलेटेड जो भी एन एफ टीज़ वगैरह जो टास्क हैं, मैं तो ये कहूँगा दोस्तों कर लो। अगर डेवनेट भी चल रहा है, भले इंपॉर्टेंट ना हो तब भी कर लो, नॉलेज मिलेगी, चीज़ें समझ में आएंगी, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। एंड प्लस टेस्टनेट आएगा तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। टेस्टनेट बहुत इंपॉर्टेंट हम सभी के लिए रहेगा। ठीक है, और आ, कोई भी एन एफ टीज़ आती हैं, कुछ भी आती हैं, कुछ भी मिस नहीं करना है सुई से रिलेटेड। अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर सबसे पहले समझते हैं एप्टॉस एंड सुई के अंदर क्या क्या सिमिलरिटीज़ हैं। दोस्तों एप्टॉस एंड सुई की टीम मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा एंड मोटा मोटा आपको बताऊंगा, आपको समझ में आ जाएगा। एप्टॉस एंड सुई की टीम एक ही कह सकते हैं, एक ही कंपनी से निकली हुई है, एक ही इकोसिस्टम से निकली हुई हैं। फेसबुक का एक प्रोडक्ट था दोस्तों पहले डाइम, जो कि एक ब्लॉकचेन बेस्ड पेमेंट सिस्टम था जिसको ये लोग मैनेज करते थे। तो दोस्तों एप्टोस की जो टीम है, जो यहाँ पर पहले सीनियर एम्प्लॉयज़ हुआ करते थे डाइम के अंदर, उन लोगों ने तो मिलकर एप्टोस को लॉन्च किया है एंड जो सीनियर लीडर हुआ करते थे उन लोगों ने मिलकर सुई को लॉन्च किया है। अब आप इतना समझ लीजिए मोटा मोटा, ठीक है। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, आप वीडियो पॉज करके रीड कर लेना क्या क्या डिफरेंसेस हैं एंड यहाँ पर ये लोग कहाँ से निकल कर आए हैं, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर रीड कर लेना पूरा। तो एक ही प्रोडक्ट के दो different different employees and senior leaders ने यहाँ पर मिलकर डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉकचेन यहाँ पर रिलीज करी हैं। इन लोगों का सोर्स कोड, इन लोगों की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ऑलमोस्ट सिमिलर है, छोटे मोटे थोड़े बहुत चेंजेस यहाँ पर किए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए आपने नोटिस किया होगा जैसे कि ब्लू ब्लू एनएफटी जो मार्केट प्लेस है जिसका नाम है दोस्तों blue move, and blue move के अलावा दूसरे दूसरे भी एनएफटी मार्केट प्लेस हैं जो Sui & Aptos दोनों के ब्लॉकचेन को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि इन लोगों के लिए सपोर्ट करना बहुत ईजी है, क्योंकि सेम एल्गोरिथम है, सेम कोडिंग है, सब कुछ सेम है ऑलमोस्ट, बस छोटे मोटे चेंजेस इन लोगों ने किए हुए हैं, ठीक है। तो ये अपना अपने इकोसिस्टम लेकर आए हैं। अब हम लोगों को दोस्तों बेसिकली एयरड्रॉप से मतलब है, हम लोगों को अर्ली यूज़र बनना है, हम लोगों को यहाँ पर टेस्ट नेट परफॉर्म करना है, डेव नेट परफॉर्म करना है एंड जो भी इनकी इंपॉर्टेंट अपडेट आती है उन पर फोकस रखना है। तो यहाँ पर कौन कौन से इंपॉर्टेंट टास्क हैं उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। दोस्तों अगर आपने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन किया हुआ है तो टेलीग्राम पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके साथ स्टार्टिंग से शेयर की हुई हैं। जैसे कि सुई की सबसे पहले पोस्ट यहाँ पर शेयर करी थी, सुई के टेस्टनेट यहाँ पर चल रहा है जिसमें सुई नेम सर्विस एंड इनकी सुई की जो गैलरी एनएफटी गैलरी है जिसका नाम है blue move NFT dApps and Sui gallery NFT, इनको टेस्ट कर लो, ठीक है। डेवनेट में चल रहे हैं तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर फॉसेट क्लेम कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पर सुई का जो वॉलेट है वॉलेट क्रिएट कर सकते हैं एंड ये सब चीज़ें। अभी दोस्तों ये पोस्ट पुरानी हो चुकी है, लेकिन मैं इस वीडियो में नए तरीके से आपको बताऊंगा कि आपने क्या क्या करना है, ठीक है। उसके बाद सुई की नेम सर्विस का अर्ली अर्ली रोल यहाँ पर मिल रहा था, वो आपके साथ टेलीग्राम पर शेयर किया था। इसके बाद दोस्तों सुई की पोटेंशियल प्रोजेक्ट जो सुई की ब्लॉकचेन पर आ रहे हैं, इसके लिए थर्ड पार्टी की तरफ से एक स्प्रेडशीट रेडी करी गई है एंड इसके अंदर यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी लिस्ट बनाई हुई है कि किसके पोटेंशियली एयरड्रॉप आ सकते हैं, किसके नहीं आ सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये जो लिस्ट बनाई हुई है ये थर्ड पार्टी की तरफ से है एंड उन्होंने अपने हिसाब से यहाँ पर ये लिस्ट बनाई हुई है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इसके अंदर जिस प्रोजेक्ट पे लिखा हुआ है कि इसके एयरड्रॉप आने के चांसेस कम है उसका आएगा ही नहीं, आ सकता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पर रिसर्च हमें अपनी खुद की करनी चाहिए। हम किसी भी इकोसिस्टम को ज्वाइन कर रहे हैं तो अपने नज़रिए से उसको देखो, वहाँ पर पता करो, डिस्कॉर्ड में पता करो, उनके इकोसिस्टम में थोड़ा फोकस रखो क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, तो आपको अपने आप ही अंदाज़ा लग जाएगा। बाकी हमारी टीम यहाँ पर जो फाइंड करने की कोशिश कर रही है, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी आपके साथ मैं शेयर करूँगा। अगर आपको कोई इंपॉर्टेंट चीज़ मिलती है दोस्तों तो हमारे साथ ईमेल एड्रेस पर आप लोग शेयर कर सकते हैं। तो कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, कोई भी इकोसिस्टम से रिलेटेड सुई या अनदर प्रोजेक्ट या कुछ भी आपको एयरड्रॉप से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अपडेट मिलती है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करना। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सुई की कुछ टेस्टनेट बेस्ड एनएफटीज़ आ रही हैं, इन लोगों को भी ट्राई टू मिंट करते रहिए। आ, मिलने के चांसेस कम रहते हैं लेकिन जा कुछ नहीं रहा है, ठीक है, क्योंकि ट्रैफिक काफ़ी ज़्यादा होता है और सभी लोगों को इस चीज़ की हाइप है कि यस एयरड्रॉप आएगा तो कुछ ना कुछ फ़ायदा हो सकता है, तो हर कोई इसी चक्कर में यहाँ पर कर रहा है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों जो टास्क है, यहाँ पर एक क्वेस्ट आया है क्यू थ्री के ऊपर, इसके बारे में टेलीग्राम पर मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ। ये क्वेस्ट दोस्तों मेरी नज़र में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी करंटली हम लोग डेवनेट में चल रहे हैं, उसके बाद भी दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर हमें अर्ली रोल यहाँ पर मिल रहे हैं सुई के डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स के।
फिर वो गेमिंग प्रोडक्ट हो, फिर वो स्वैपिंग हो, वॉलेट हो, सबके यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट रोल मिल रहे हैं, तो इसको ज़रूर ग्रैब करते रहना। टाइम के साथ साथ यहाँ पर क्वेस्ट यहाँ पर ऐड होते जाएंगे एंड दूसरे प्रोजेक्ट भी ऐड होते जाएंगे। लेकिन इससे पहले हम लोग को करना क्या है दोस्तों, उसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको एक स्वीट वॉलेट इंस्टॉल कर लेना है अपने एक्सटेंशन में, एक सुई वॉलेट। तो जब आप गूगल पर सर्च करोगे स्वीट वॉलेट, तो स्वीट वॉलेट का क्रोम एक्सटेंशन आपको मिल जाएगा, यहाँ से आप लोग कर लेना है। एंड उसके बाद सुई वॉलेट भी जब आप सर्च करोगे तो सुई वॉलेट का भी एक्सटेंशन आपको यहाँ से क्रोम पर ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये दोनों वॉलेट की नीड इसीलिए है क्योंकि दोनों ही सुई की इकोसिस्टम बेस्ड प्रोडक्ट है यहाँ पर, और हमें क्या पता कब में से कब किस में से दोनों में से किसकी नीड यहाँ पर पड़ जाए, ठीक है। तो दोनों वॉलेट का होना ज़रूरी है, ये दोनों वॉलेट आप लोग इंस्टॉल कर लेना और दोनों के अंदर आप सेम सीड सीड फ्राज डाल लेना, नो प्रॉब्लम, ठीक है। या फिर अलग अलग कर रहे हैं तो अलग अलग भी कर सकते हैं सीड फ्राजेस, वो आपकी मर्जी है। जहाँ तक मैंने मैंने तो एक ही यूज़ कर रहा हूँ दोनों वॉलेट के अंदर, ठीक है। अब दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो यहाँ पर है दोस्तों फॉसेट, यानी कि जब आप वॉलेट इंस्टॉल कर लोगे तो अभी हम लोग देख सकते हैं आप डेवनेट यहाँ पर शो कर रहे हैं, हम लोग डेवनेट पर हैं, ठीक है। तो एक तो ये बार बार पासवर्ड मांगता है। तो दोस्तों सुई वॉलेट के अंदर सिर्फ यही प्रॉब्लम है, एक बार इसको आप अगेन जब ओपन करोगे तो बार बार पासवर्ड मांगता है, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम वहाँ पर होती है, तो काफ़ी ज़्यादा इरिटेट करता है, लेकिन कोई बात नहीं है, डाल लेना बार बार पासवर्ड। एंड यहाँ पर आपको फॉसेट की नीड पड़ती है तो स्वीट वॉलेट के अंदर आपको एक एयरड्रॉप का बटन दिया है जिस पर क्लिक करके आप बार बार यहाँ पर इनका फॉसेट क्लेम कर सकते हो। दोस्तों कभी-कभी हो सकता है किसी डेवनेट किसी टेस्टनेट टास्क के अंदर आपको या किसी डैप को आप जब यूज़ करो तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फॉसेट की नीड हो, तो ये पहले मिलियंस ऑफ कॉइन्स दे रहे थे फॉसेट के अंदर, लेकिन अभी नहीं दे रहे हैं, अभी कोई तरीका यहाँ पर नहीं है। एंड डिस्कॉर्ड पे भी जो इनका फॉसेट है दोस्तों वो यहाँ पर इन लोगों ने ऑफ कर दिया है एंड बोला है कि यहाँ से एयर ड्रॉप से जाके आप क्लेम करो, ठीक है। पहले तो यहाँ पे मिल रहा था फॉसेट, अभी यहाँ पर कुछ टाइम से लोगों ने बंद कर दिया एंड फॉसेट ये रीसेट हो जाता है, जो आपको मिलेगा ना फॉसेट ये दोस्तों हर चौबीस घंटे में या अड़तालीस घंटे में ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाता है। तो ये मत सोचना कि यार बैलेंस बार बार रीसेट हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम की बात है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अभी जस्ट हम लोग टेस्टनेट फेज में है, डेवनेट फेज में है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब दोस्तों आपने वॉलेट सेटअप कर लिया, सारे काम कर लिए। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, सबसे दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि सुई का जो क्वेस्ट चल रहा है, इनका जो क्रू थ्री पर क्वेस्ट चल रहा है, इस पर आप लोग आइएगा। एंड यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर जितने भी टास्क हैं maximum as much as you can इनको कंप्लीट करने की कोशिश करो, क्योंकि सारे टास्क ऐसे हैं अगर आप थोड़ा समझ के करोगे तो कर लोगे, कोई इतने डिफिकल्ट टास्क यहाँ पर नहीं है, लेकिन थोड़ा आपको कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी, थोड़ा एक्टिवनेस आपको दिखानी पड़ेगी इनके लिए, ठीक है। तो जैसे कि कुछ तो बहुत सिंपल है, इसे फॉलो करना है, इंट्रोड्यूस करना है on yourself in their Discord community, तो वो आप ज्वाइन करना। इन यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं कैसे कैसे आपने करना है, सारे इंस्ट्रक्शन दिए हैं। एंड इंट्रोड्यूस करने के बाद आपने प्रूफ ऑफ सबमिशन यहाँ पर देना है स्क्रीनशॉट के साथ, वो सारे काम आपने करने हैं। डेली कनेक्ट में क्या है, आपने ये सब रीड करना, सब यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। अगर मैं एक एक चीज़ आपको बताऊँगा तो बहुत लंबा वीडियो चलेगा, एक दो घंटे तक वीडियो चले जाएगा ये, तो यहाँ पर बहुत लंबा चले जाएगा ये, ठीक है। अब देखिए ये है सुई ग्लोबल के टास्क, ठीक है, यहाँ पर सुई ग्लोबल के टास्क हैं। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों मूवैक्स के टास्क हैं, मूवैक्स इनका एक डिफरेंट प्रोडक्ट है Sui ecosystem का, तो ये आप करना यहाँ पर जो बोला जा रहा है। एंड यहाँ पर ये है तो पिराना जो कि इनका एक डिफरेंट प्रोडक्ट है, इसको भी आप लोग फॉलो करना। यहाँ पर जो टास्क दिए हैं वो सब कंप्लीट कर लेना, ठीक है। स्वीट वॉलेट जो हमने बात करी वॉलेट के बारे में, ये स्वीट वॉलेट की तरफ से है, यहाँ पर ये करना। एंड यहाँ पर क्या क्या बोला गया है, mint Suiet N F T, get airdrop and do transaction. तो यहाँ पर जो यहाँ पर बोला गया है वो टास्क आपने करने होंगे। तो जैसे कि जो आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको छोटा सा एक बटन दिखेगा, इस पर आप लोग क्लिक करना, आगे आप चले आएंगे। आपने ये काम कर लिया है तो आपने इंस्टॉल स्वीट वॉलेट भी कर लिया है, आपने आगे करना, आपने स्वीट को ट्विटर पे फॉलो कर लिया है, ये आप कर सकते हैं, ठीक है। ये वाला टास्क आपने कंप्लीट करना, फॉलो करना एंड क्लेम रिवॉर्ड पर क्लिक करना, ठीक है। तो मैं शायद ऑलरेडी कर चुका हूँ फॉलो, तो ये टास्क कंप्लीट हो गया। तो इसी तरीके से आपने यहाँ पर करते जाने हैं, जो जो आपके वो यहाँ पर होते जाएँ, जितने जितने आपको सबको देखना है, पढ़ना है, समझना है और करते जाओ टास्क, ठीक है। तो स्वीट के ये हो गए, ये आप सब देखना, जो जो नहीं हो रहे हैं हमारे डिस्कशन ग्रुप में आकर डिस्कस करना। बाकी आ, मैं कोशिश मैं भी ये सारे टास्क जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता जाएगा मैं कंप्लीट करता जाऊँगा। एंड ईथोस के टास्क हैं दोस्तों, यहाँ पे ईथोस भी डिफरेंट प्रोडक्ट है। यहाँ पर इनका है तलोफा नाम के दोस्तों एक गेमिंग प्रोडक्ट है इनका, ये भी यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से है, रन लेजेंड्स के नाम से टलोफा गेम्स की तरफ से। तो ये भी सुई का ही एक प्रोडक्ट है, तो इसकी तरफ से भी टास्क है, ये भी आप कंप्लीट करना। एंड क्लेम टलोफा रोल यहाँ पर आपको मिलेगा, upgrade run legend game play करना पड़ेगा। तो ये सारे काम आपने करने पड़ेंगे। तो हर एक टास्क के एंड में दोस्तों आपको रोल मिलेगा, जैसे कि क्लेम ईथोस रोल, टलोफा का टास्क करोगे टलोफा रोल मिल जाएगा आपको, यहाँ पर यहाँ पर स्वीट रोल मिल जाएगा। यहाँ पर आपको शायद अभी इसमें पिराना में शायद कुछ नहीं है, लेकिन हाँ ये ऐड होते रहेंगे इसमें कुछ टाइम के साथ साथ, जैसे जैसे और प्रोडक्ट आते जाएंगे यहाँ पर ऐड होते जाएंगे। तो ये चीज़ आप लोग करते रहिए टाइम के साथ साथ, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे आपके डेवनेट के टास्क परफॉर्म होते रहेंगे, इससे आपके यहाँ पर रोल्स आपको मिलते रहेंगे, जिससे कि आप अर्ली यूज़र बनते जाओगे। आने वाले जब दो तीन महीने में या तीन चार महीने में जब बीस करोड़ रुपये आएगा तो आपको बहुत ज़्यादा खुशी यहाँ वहाँ पर मिलेगी, क्योंकि पेशेंस के साथ काम करोगे दोस्तों तो फ्यूचर में उसका प्रॉफिट भी ज़रूर मिलेगा। अब इसके अलावा जब आप यहाँ पर स्वीट <clears throat> वॉलेट में जाते हो तो यहाँ पर आपको मिलता है डेप्स का ऑप्शन, ठीक है, जब आप यहाँ पर क्लिक करते हो। अब इनके डिफरेंट डिफरेंट डेप्स हैं, जैसे कि सुइया और यहाँ पर मूवैक्स। तो सुइया पर जब क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप पोप एन एफ टी मिंट कर सकते हो, जो कि टेस्टनेट पर है, डेवनेट पर है, ज़्यादा कुछ मैटर नहीं करता, लेकिन मिंट करने में जाता है। कर लो जितनी यहाँ पर मिंट हो सकती है सब करते जाओ, ठीक है। दोस्तों अभी वेबसाइट ओपन नहीं हो रही सही तरीके से, तो हम दूसरे टास्क की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर सिंपली काफ़ी सारी एन एफ टी आ जाएंगी और उनको आप मिंट कर सकते हो, लेकिन उसके लिए शायद काफ़ी सारे फॉसेट की नीड पड़ती है, तो वो एक इशू यहाँ पर क्रिएट हो सकता है, क्योंकि क्योंकि अभी इनका फॉसेट है वो सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। लेकिन मैं ऑलरेडी यहाँ पर मिंट कर चुका हूँ कुछ, यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी मैंने ट्रांजेक्शन की थी कुछ दिन पहले, तो मैं मिंट कर चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। जैसे कि आप कहने का मतलब मोटा मोटा ये है, आपको इनके जितने भी प्रोडक्ट आ रहे हैं उनको यूज़ करना है, प्ले अराउंड करना है, आपको उनके साथ खेलना है, उनके साथ उनको यूज़ करके देखना है, टेस्ट करके देखना है, सब तरीके से आपने वहाँ पर उनको यूज़ करके देख लो, है ना। मूवैक्स पर चले जाओ, सुई सुई स्वैप पर चले जाओ, तो इन सबको यूज़ करके देख लो। जो आपको टेस्ट नेट का फॉसेट मिल रहा है उससे आप यहाँ पर उनको यूज़ करते जाओ, ठीक है। और ब्लू मूव के अंदर टेस्ट नेट बेस्ड एन आती हैं, तो वो टेस्टनेट वाली एन पे आप फोकस रखो, कौन कौन सी आ रही हैं कौन कौन सी नहीं आ रही हैं, मौका जैसी मिले वैसे ही वहाँ पर उनको मिंट कर लो। तो अभी हम अभी आप देख सकते हैं हम सुई ब्लू मूव पर हैं एंड जब आप आएंगे यहाँ पर लॉन्चेस पर आप क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कौन कौन सी अपकमिंग है।
आ, ये तो एंडेड है, अपकमिंग में अभी कुछ नहीं दिखा रहा है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर आ, ये वाली बता रहा है जो कि सोल्ड आउट हो चुकी है अभी, ठीक है। इसकी हो चुकी होगी शायद कंप्लीट मिंटिंग अभी कुछ टाइम पहले। तो ये प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं सुई के ऊपर एंड यहाँ पर इनको आप मिंट कर सकते हो टेस्ट नेट पर। इनका फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, फ़ायदे का कुछ नहीं पता, लेकिन फ्यूचर में कुछ भी पॉसिबल है, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर सुई वॉलेट की, इसको मैं फिर से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो आप ऐप्स पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी आपके लिए कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि mint an N F T, your mint your first N F T on Sui network. तो जब आप क्लिक करना है इस पर तो यहाँ पर आपको एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी जिसमें आप अपनी एन एफ टी मिंट कर सकते हो, ठीक है। कनेक्ट पर क्लिक करना, यहाँ पर एक कनेक्ट हो जाएगा। एंड ये जो प्रोडक्ट है डेमो प्रोडक्ट है और ये ओनली सुई वॉलेट के थ्रू होगा, सुएट वॉलेट के थ्रू नहीं होगा, सुएट वॉलेट के थ्रू, ठीक है। तो आप यहाँ पर कुछ भी नाम यहाँ पर ले सकते हैं एंड क्रिएट पर क्लिक करना एंड यहाँ पर ट्रांजेक्शन अप्रूव कर देना, ठीक है। इमेज लगाना ज़रूरी नहीं है, वैसे लगाना चाहो तो लगा भी देना, कुछ मैटर नहीं करता इमेज का सीन, तो जस्ट हमें ब्लॉकचेन पर ट्रांजेक्शन होनी चाहिए हमारी, ठीक है, वो मैटर करता है। तो ये हो गया सक्सेसफुली मिंट। एंड इसके बाद आप देखेंगे तो आपको ऐप्स पर जाएंगे, दूसरे प्रोडक्ट मिल जाएंगे। गोट बीफ के बारे में, goat beef as a dApp create on chain bets on Sui network. तो इस पर जब आप जाएंगे तो इसको भी आप लोग परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे कि मैं इसको परफॉर्म कराता, कुछ भी टाइटल डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ पर ले लेना। साइज़ यहाँ पर हम अपने फॉसेट के हिसाब से लेंगे, हमारे पास बैलेंस कितना है। तो मैंने तो जीरो पॉइंट जीरो वन लिया था, मैं जीरो पॉइंट जीरो फाइव भी लेके देख लेता हूँ, लेकिन हो नहीं रहा है। यहाँ पर क्या करेंगे, आपने दो डिफरेंट वॉलेट एड्रेस देना अपने ही वॉलेट में से। एंड ये एड्रेस कहाँ से मिलेंगे दोस्तों, ये एड्रेस आप एक तो जब सुई वॉलेट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर शायद वॉलेट क्रिएट करने का है नहीं ऑप्शन, ठीक है। लेकिन अगर आप सुएट वॉलेट पर करते हो तो यहाँ पर wallet one, wallet two, wallet three ऐसे डिफरेंट डिफरेंट वॉलेट यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। तो मैंने तीन वॉलेट यहाँ पर बना रखे थे, जिसमें फर्स्ट अपना, सेकंड दूसरे वॉलेट का देना, ठीक है, ऐसे आप दे सकते हो। एंड जज एड्रेसेस में कौन से दोगे, यहाँ पर दोस्तों मिनिमम जैसे कि बोला गया है एक की नीड है, ठीक है, और मैं एक ही यहाँ पर दे रहा हूँ। यहाँ पर दो वॉलेट दिए हैं, यहाँ पर मिनिमम दो वॉलेट की नीड है। तो मैं इसको क्रिएट बैट पर क्लिक करता हूँ, let's see यहाँ पर होता है कि नहीं होता। ये हो नहीं रहा है, कुछ इसमें प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी इसमें प्रॉब्लम आ रही है, ये दोनों में से किसी भी वॉलेट में से नहीं हो रहा है, ना सुई वॉलेट से हो रहा है ना स्वीट वॉलेट से हो रहा है। तो आप इसको बाद में ट्राई कर लेना, ठीक है। और यहाँ पर और दूसरे डिफरेंट डेप्स भी हैं। और इथोस का हम लोगों ने ऑलरेडी टास्क वहाँ पर उसके अंदर किया हुआ है, तो वहाँ पर भी आपको प्ले करना पड़ेगा। कीप स्टेक का आप देख लेना, यहाँ पर कीप स्टेक एक एनएफटी मार्केट प्लेस है सुई के ऊपर, एंड एनएफटी मार्केट प्लेस ही मुझे यहाँ पर लगा, जैसे कि मैंने इसको ओपन करके देखा तो कुछ इस तरीके का दोस्तों ये है। एंड यहाँ पर भी आपने इसके साथ प्ले करना है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको फॉसेट में 49 मिलियन मिले हैं, ये अलग से इस मार्केट के लिए ही मिले हैं शायद, ठीक है। और यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं अपनी यूनिक एनएफटी, खुद की एनएफटी क्रिएट करके देख लेना, ठीक है। क्रिएट कलेक्शन, ऐड कलेक्शन। तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, अपलोड कोई भी फोटो फाइल यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, उसका नाम दे सकते हैं आप, फीचर इमेज यानी कि उसका क्या आप वहाँ पर फीचर्ड करना चाहते हैं, यानी कि एक तरीके से टेम्पलेट टाइप आप कह सकते हैं या उसका थंबनेल टाइप आप कह सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप कुछ भी देना है, यहाँ पर रॉयल्टीज़ आप कितनी सेट करनी है वो अपने हिसाब से देख लेना। एंड ऐड फील्ड एंड उसके बाद क्रिएट कलेक्शन करना, ठीक है। सर्च फील्ड में कुछ मत करना, जस्ट क्रिएट कलेक्शन कर देना है। ये सोशल मीडिया डालना हो तो डाल देना। तो ऐसा करने से क्या होगा, जस्ट दोस्तों ये डेवनेट पर है, तो मेरे हिसाब से डेवनेट के टास्क, ये वाले टास्क इतने ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे।
आ, हम लोगों के लिए जो एनएफटी हम लोगों को मिल रही हो, आप देखिए कौन सी इनकी अनाउंसमेंट आ रही है, वहाँ पर अगर कोई स्पेशल एनएफटी मिल रही है तो वो हमारे लिए मैटर करेगी। हम लोग को यहाँ पर जो क्वेस्ट आ रहे हैं और इनके अंदर जो रोल मिल रहे हैं दोस्तों, ये हमारे लिए मैटर करेंगे। तो ये जो डेवनेट के टास्क हैं, आप प्ले अराउंड करना चाहो इन प्रोडक्ट के साथ कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो जितना यूज़ करोगे कुछ ना कुछ नॉलेज आपको मिलेगी। बाकी ये वाले क्वेस्ट वाले टास्क सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरी नज़र में। एंड जब इनका टेस्ट नेट आएगा तब मैं आपके साथ अलग से वीडियो शेयर करूंगा। तो फिलहाल दोस्तों सुई के अंदर सिर्फ इतना ही है, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है। और इनकी ये जो स्प्रेडशीट है जो आपके साथ यहाँ पर मैंने शेयर करी थी, ये तो दोस्तों थर्ड पार्टी स्प्रेडशीट है। इस स्प्रेडशीट का लिंक आपको इस पोस्ट में मिल जाएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एंड यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर आइए एंड यहाँ पर देखिए कौन कौन से प्रोजेक्ट हैं, सब पर फोकस रखिए, सबके डिस्कॉर्ड में थोड़ा फोकस रखिए, क्या अनाउंसमेंट कर रहे हैं, ट्विटर पर फोकस रखिए क्या अनाउंसमेंट कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों यही चीज़, ये काम थोड़ा मुश्किल भरा है, थोड़ा ध्यान रखने वाली चीज़ है, थोड़ा मैनेजमेंट वाली चीज़ है, आपको ना ध्यान रखना पड़ेगा सब चीज़ों पर। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखने के बदले में रिवॉर्ड भी बड़ा मिल सकता है फ्यूचर में, ठीक है। तो इन चीज़ों का भी माइंड में रखिएगा। तो ये काम थोड़ा सा मुश्किल लगता है स्टार्टिंग में, लेकिन जब प्रॉफिट मिलता है तो बहुत ज़्यादा मोटिवेशन आपको मिलेगी। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही है, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.